जय गुरुदेव। और दोस्तों, मेरे चैनल sidh shabar mantra में आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। और देखिए, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि बहुत ज़्यादा व्यस्तता होने के कारण मैं वीडियो आपके लिए प्रतिदिन नहीं डाल पा रहा हूँ, ठीक है। उस चीज़ के लिए मैं आपसे, मुझे खेद है इस बात का कि मैं नहीं डाल पा रहा हूँ, जबकि होली जैसा पर्व आपके सामने है। और देखिए, ये जो तंत्रोक्त पर्व है, होली है और चैत नवरात्रि, इसके बीच में किए जाने कुछ वाले जो सिद्ध प्रयोग हैं, मैं आज उनको आपके समक्ष प्रस्तुत करूंगा, क्योंकि वो ऐसे प्रयोग हैं कि अगर आप उन प्रयोगों को कर लेते हैं तो फिर वो अपना हंड्रेड परसेंट प्रभाव दिखाते ही दिखाते हैं। क्योंकि भारतवर्ष में देखिए, कोई भी ऐसा स्थान नहीं है जहां पर नवरात्रि का पर्व पर जो है माँ दुर्गा का आवाहन ना किया जाता हो, उनकी विशेष उपासनाएं ना की जाती हों, या फिर होली जैसा पर्व जो कि एक तंत्रोक्त दिवस है, इस दिवस पर किसी भी प्रकार के आप प्रयोग कर सकते हैं जो तंत्रोक्त हैं। और ऐसा नहीं है कि पूरे भारतवर्ष में ये जो होली पर्व है बड़े ही धूमधाम से मनाया जाता है। अब यहाँ मैं एक आपको छोटा सा मतभेद बता देता हूं कि कुछ लोग होली को मानते हैं कि भाई जो जिस दिन रंग खेला जाता है उस दिन होली को मानते हैं, लेकिन वास्तव में जो तांत्रिक साधनाओं के लिए प्रमुख दिवस है वो रंग वाले दिन से जो पहला दिन होता है, जिस दिन holika dahan किया जाता है, उस रात्रि को हमें साधना करनी चाहिए, वही टाइम होता है। अब यहां पर एक और थोड़ा सा मतभेद है। कुछ लोगों ने मुझसे कहा भी था कि जी बारह बजे के बाद तो दूसरा दिन लग जाता है, लेकिन नहीं, बारह बजे के बाद कोई दूसरा दिन नहीं लगता है। आप सुबह चार बजे तक साधनाएं कर सकते हैं, क्योंकि चार बजे जब ब्रह्म मुहूर्त हो जाता है तब आप वो साधनाएं नहीं करें। उससे पहले पहले आप ये किसी भी प्रकार की जो होली के दिन साधना की जाने वाली है उनको आप कर सकते हो। और देखिए, ये एक तंत्रोक्त दिवस है, जैसा कि मैंने तुम्हें पहले ही बता दिया है। और जो मैं आज आपको प्रयोग बताऊंगा वो सारे प्रयोग आप होली से लेकर के और नवरात्रि तक कभी भी आप ये प्रयोग कर सकते हैं। ये जो पूरा बीच का जो टाइम है ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण टाइम है।
अब देखिए यहाँ पर क्या है कि बहुत से लोग समझते हैं कि जी होली पर तो जो है बस तांत्रिक साधनाएं की जाती हैं, सात्विक नहीं की जाती, या होली को बहुत कुछ लोग ऐसा मानते हैं कि भाई इस पर तो जो है सभी प्रकार के जो है तंत्र बाधाएं जो होती हैं वो छोड़ी जाती हैं। ऐसा नहीं है। यहाँ पर होली का जो पर्व है ये एक प्रमुख दिवस है तांत्रिक साधनाओं के लिए। अब ऐसा जरूरी नहीं है कि आप उसमें सारी साधनाएं उस प्रकार की करें जिससे कि दूसरे लोगों को परेशानी हो, नहीं, आप अपनी अपने लिए भी कर सकते हैं कि भाई जिससे आपका जीवन सरल हो, सुखमय जीवन आपका बीते। वैसा ही दिन दीपावली का भी होता है, क्योंकि वो भी एक पर्व होता है और वो भी एक सिद्ध दिन है, और ये भी एक होली का जो है ये भी एक सिद्ध दिन है। तो देखिए, यदि आप ये जो मैं आपको बताऊंगा साधना के बल पर आप जो है आप मतलब कि किसी भी व्यक्ति को या किसी भी अपने कार्य को सिद्ध कर सकते हैं, और जो प्रतिकूलता होती है ना वो अनुकूलता में बदल जाती है। जिस प्रकार जैसे कि जिस व्यक्ति की भी यदि किसी प्रकार की कामना हो, चाहे वो उसकी अर्थ प्राप्ति की हो, रोग मुक्ति की हो, या वो कर्ज अपना उतारना चाहता है, या शीघ्र विवाह की हो, या फिर व्यापार की वृद्धि के लिए करना चाहता है, या फिर अन्य प्रकार प्रकार की उसकी कोई भी किसी भी प्रकार की कामना हो, तो वो इस दिवस पर या तो होली के रात्रि में या फिर नवरात्रि में ये छोटी छोटी साधनाएं करके निश्चित रूप से सफलता प्राप्त कर सकता है। और देखिए, अनुकूलता तो निश्चित रूप से मिलती ही है। जब आप कोई भी साधना मन से और लगन से और भाव से करते हो तो हंड्रेड परसेंट उसमें सफलता मिलती है। वो बात अलग है कि भाई आपने साधना एक दिन की की है तो आपको थोड़ा सा उसका जो प्रभाव होता है वो थोड़ा सा लंबे समय में मिलता है। ये जरूरी नहीं होता कि भाई आज आपने साधना की है तो आपको दस दिन में प्रभाव दिखाई दे जाएगा, थोड़ा टाइम लगता है उसको। लेकिन जब वो प्रभाव दिखाई देगा तो फिर आप समझ जाएंगे कि भाई हाँ, मैंने वो साधना जो है उस पर्व पर की थी और आज देखो उसका प्रभाव ये चल रहा है। तो देखिए, यहां मैं आपको सबसे पहले नंबर पर जो आपको बता रहा हूं वो बता रहा हूं मैं आपको शत्रुओं की शत्रुता समाप्त करने के लिए। मान लिया कि अकारण रूप से जब आप कोई अच्छा कार्य करते हैं ना, आप कोई मकान बना रहे हैं, आप कोई व्यापार अच्छा कर रहे हैं, या आप सुख समृद्धि से और संपन्नता की तरफ बढ़ते जा रहे हैं, तो आपके अचानक से शत्रु पैदा हो जाते हैं। और कुछ तो ऐसे शत्रु हो जाते होते हैं कि जो सामने आपको दिखाई देते रहते हैं, सामने से ही वो खुल करके वार करते हैं, वो अपनी शत्रुता को दिखाते हैं। और कुछ ऐसे शत्रु होते हैं जो अदृश्य होते हैं, वो आपके मुंह पर तो बहुत मीठा बोलेंगे, बहुत ही आपके एक तरीके से समझ लिया कि अब ये बस आपके ही हैं, आपके लिए बहुत अच्छा सोचते हैं ये, आप ये समझोगे। लेकिन पीठ पीछे वो आपके जो नींव है ना, उस नींव को तहस नहस करते हैं। वो पीठ पीछे आपकी बुराई करेंगे, पीठ पीछे ऐसी रचनाएं रचेंगे कि जिससे कि आपको नुकसान हो, या आपके बारे में किसी से कुछ गलत बोलेंगे, या कहीं ना कहीं आपको किसी ना किसी केस में या किसी और स्थिति में आपको उलझा उलझा करके रख देंगे, जिससे कि आप आगे ना बढ़ पाओ। ऐसे शत्रु जो होते हैं वो सबसे ज्यादा खतरनाक होते हैं, क्योंकि जो आपको दिखाई दे रहे हैं भाई उनको तो आप देख सकते हो, उनके उनसे आप जो है सतर्क रह सकते हो, लेकिन जो आपकी आस्तीन में जो सांप बैठा हुआ है उससे उसको आप नहीं आ, समझ सकते। तो अब ऐसे शत्रुओं से कैसे निपटा जाए? तो देखिए, यहां मैं आपको बहुत छोटा सा प्रयोग बताऊंगा आपको। जो गोमती चक्र होता है, एक वस्तु होती है गोमती चक्र, जो कि सिद्ध गोमती चक्र होता है। अगर आपको सिद्ध ना भी मिले तो भाई आप दुकान से ले लेना, क्योंकि अभी फिलहाल में जो होली का पर्व है वो तो बहुत नज़दीक है, तो मैं तो आपको नहीं दे पाऊंगा। लेकिन हाँ, आप कहीं भी दुकान से आप ले सकते हैं, जहां भी आपको मिल जाए वहां से आप ले लेना, ठीक है। गोमती चक्र लेना, चाहे एक ही गोमती चक्र ले लो। अब मान लिया कि आपका एक शत्रु है, आपको पता है कि भाई आपका ये शत्रु है, तो आपको क्या करना है, उस गोमती चक्र पर जो सिंदूर होता है, या तो सिंदूर से या फिर कुमकुम से अनार की कलम लेना और सिंदूर या कुमकुम में पानी मिला करके उसको स्याही बना लेना। और गोमती चक्र थोड़ा थोड़ा चौड़ा हो, मतलब कि ये छोटे छोटे भी आते हैं लेकिन वो चौड़ा होना चाहिए, बड़ा सा, जिस पर कर, जिस पर आप नाम आराम से लिख सकें। तो उस पर आपको अनार की कलम से जो सिंदूर है या फिर कुमकुम है, उससे आपको अपने शत्रु का नाम लिखना है, ठीक है। और शत्रु का नाम लिख करके आपको कुछ भी नहीं करना है। मैं आपको बताऊं, आपको केवल जब होली का दहन होगी ना, जब होली का होली में आग लग जाए, और ज़्यादातर लोग क्या होते हैं कि होली में आग लगा करके और सब लोग अपने अपने घर की तरफ चल देते हैं जौ की बाल भून करके। तो जब वहां कुछ ही व्यक्ति रह जाए या ना भी हो, तो होली मतलब कि आग थोड़ा अच्छे से पकड़ ले।
अब आपको क्या करना है कि वो जो गोमती चक्र है उसको आप उस होली के, होली की आग में आप उसको डाल दें। सिर्फ आपको उसमें फेंक देना है, अपने शत्रु का नाम लेते हुए उसको फेंक देना है बस। अब जो आपके एक शत्रु के लिए मैंने बताया है कि एक शत्रु के लिए एक आपको गोमती चक्र चाहिए। अब अगर मान लिया आपके शत्रु कई हैं तो आपको चार हैं, पांच हैं, तो उतने ही गोमती चक्र आपको लेने हैं और सभी पर अलग-अलग अपने शत्रुओं का नाम लिखना है और फिर उनको अग्नि में, उसमें होलिका दहन की जो अग्नि है उसमें फेंक देना है आपको। आप देखेंगे कि कुछ ही दिनों के अंदर आपसे वो शत्रुता करनी बंद कर देगा। अगर शत्रुता बंद नहीं करेगा तो नुकसान उठाएगा, ठीक है। मतलब कि आपके शत्रु धीरे-धीरे समाप्त हो जाएंगे। समाप्त होने का मतलब यहां यह नहीं है कि वो मर जाएंगे सब, नहीं, आपसे शत्रुता छोड़ देंगे। अगर मान लिया कि आप चाहते हैं कि भाई, एक तो ये मैंने आपको बता दिया कि जो आपको दिखाई दे रहे हैं शत्रु उनके लिए, और अगर अदृश्य शत्रु हैं जिनका कि आपको नहीं पता है, आप जानते ही नहीं है उनको, और वो पीठ पीछे आपकी पीठ में छुरा भोंक रहे हैं, तो अब उनके लिए क्या करना है? उनके लिए आपको केवल एक ही काम करना है। एक बड़ा सा गोमती चक्र लेंगे और उस पर भी आपको कुमकुम से जो स्याही बनाएंगे कुमकुम की, और अनार की कलम से उसको गोमती चक्र के ऊपर लिख देना है सर्व शत्रु निवारण, बस इतना आपको लिखना है। उसमें क्या होगा कि आपका एक ही गोमती चक्र लगेगा बस, उसमें सर्व शत्रु का नाम आ जाएगा। तो जितने भी शत्रु हैं, चाहे वो सामने आपको दिखाई दे रहे हैं या फिर अदृश्य शत्रु हैं आपके, उन सभी का हो जाएगा। मतलब कि उसको एक को ही आप होलिका की अग्नि में डाल दें तो जितने भी शत्रु हैं आपके, वो सारे के सारे आपसे शत्रुता खत्म करेंगे और धीरे-धीरे वो अपना व्यवहार बदल लेंगे, ठीक है। अब यहां पर एक बात आ जाती है कि अगर आप गोमती चक्र के ऊपर कुमकुम से आप लिखते हैं अनार की कलम से, तो ठीक प्रकार से, क्योंकि थोड़ा चिकना होता है वो, तो अगर उससे ना लिखा जाए, भाई कुमकुम और अनार की कलम से उस पर ना लिखा जाए ठीक तरीके से, तो आपको क्या करना है, स्केच पेन आता है, स्केच पेन ले लेना लाल रंग का, दुकान पर मिल जाता है, कॉपी किताब की दुकान पर, वहां से स्केच पेन लेकर के और स्केच पेन से उसके ऊपर आप शत्रु का नाम लिख सकते हैं या सर्वशत्रु जो भी आपको लिखना है वो आप लिख सकते हैं। तो ये जो प्रयोग है ये बहुत ही तीव्र प्रयोग भी है और असरकारक प्रयोग भी। ये मैं आपको जितने भी प्रयोग बता रहा हूं ना, ये एक तरीके से समझिए कि अनुभव के आधार पर मैं आपको बता रहा हूं। अब यहां पर मैं आपको दूसरा प्रयोग मैं आपको बताता हूं।
जो कि शत्रु के निवारण के लिए है, वो भी सभी शत्रुओं के निवारण के लिए है। तो अब इसमें क्या करना होगा आपको, देखिए मैं जो ये सब चीज़ें बता रहा हूं ना, अगर आप वीडियो को देख रहे हैं होली से बहुत पहले, यानी टाइम है आपके पास सामग्री मंगाने का, तो फिर आपको क्या करना है कि आप ऑर्डर कर सकते हैं। वीडियो में मैंने आपको नंबर दिया हुआ है, व्हाट्सअप नंबर, वहां से आप मुझे सामग्री के लिए ऑर्डर कर सकते हैं। सामग्री तो आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगी ही मिलेगी, उसमें टेंशन लेने की तो ज़रूरत आपको है ही नहीं। लेकिन ऑर्डर उस वक्त होना चाहिए जब थोड़ा सा टाइम हो, ठीक है। अब यहाँ पर एक, एक चीज़ मैं आपको बता दूं, ये भी शत्रुता निवारण के लिए ही है। तंत्रोक्त नारियल, एक तंत्रोक्त नारियल लें और जब holika dahan की रात्रि आए, जब होली में दहन हो, तो उसी वक्त पर वहीं पर खड़े होकर के आपको वो नारियल अपने हाथ में लेना है, सीधे हाथ में, और अपने सर के ऊपर घुमाना है। और अपने सर के ऊपर घुमा करके, मतलब कि सात बार अपने सर के ऊपर घुमाना है, क्लॉकवाइज घुमाना है, जैसे घड़ी की सुई घूमती है उस तरीके से आपको घुमाना है उसी दिशा से। और अपने सर्व शत्रुओं का नाम लेते हुए सर्वतंत्र बाधा के लिए ये तंत्रोक्त नारियल जो है बहुत ही कारगर है। इसमें आपको क्या करना होगा कि सात बार अपने ऊपर से उतार करके और आपको जो है वो होली की जो अग्नि है उसमें फेंक देना है, बस। तो जो भी आपके ऊपर तंत्र प्रयोग किया गया होगा, किसी भी प्रकार का हो, या फिर आपके शत्रु हैं, शत्रु निवारण के लिए, किसी भी प्रकार की बाधा के लिए, वो सबसे सर्वोत्तम उपाय है ये। ये भी उपाय काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है और बहुत ही अच्छा उपाय है। आपको करना कुछ नहीं है, बस ना कोई इसमें मंत्र बोलना है ना कुछ करना है, सिर्फ आपको अपने मन में भावना देते हुए कि सर्वतंत्र बाधा निवारण के लिए अपने सर के ऊपर से क्लॉकवाइज जो है आपको सात बार घुमा करके और जलती हुई होली की जो अग्नि है उसमें फेंक देना है। आप देखेंगे कि आपके ऊपर से सारे तांत्रिक प्रयोग खत्म हो जाएंगे, जो भी किसी ने किसी भी प्रकार का तंत्र प्रयोग किया होगा। अब आप कहेंगे कि जी आपने ये वीडियो बहुत लेट बनाया, लेकिन भाई मेरी मजबूरी है, क्योंकि अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि मेरा थोड़ा सा घर का एक काम चल रहा है जिसमें कि मेरा मकान सब टूटा हुआ है, घर मेरा बन रहा है, तो वो मुझे पहले चाहिए, वो मुझे पहले तैयार करवाना है, क्योंकि फ़िलहाल में तो मैं कहीं बाहर ही रह रहा हूँ, क्योंकि मैं इतना धन, कोई बड़ा धनाढ्य आदमी तो हूँ नहीं कि भाई मैं मेरे पास कई कई प्लॉट हैं या फिर कई कई मेरे पास घर हैं, क्योंकि अनाप शनाप पैसा तो मैं से किसी से खाता नहीं हूँ कि भाई मैं बहुत बड़ी संपत्ति इकट्ठी कर लूँ। तो इसलिए मुझे थोड़ा सा वक्त लग रहा है, इसलिए मैं वीडियो टाइम से नहीं डाल पा रहा हूँ। बस दो चार महीने की बात है, फिर उसके बाद आपके लिए रेगुलर वीडियोज़ मिलेंगी। देखिए, जो प्रयोग मैंने आपको बताए हैं वो बहुत ही अच्छे प्रयोग हैं दोनों। और पहला प्रयोग तो आप खैर कहीं से भी लेकर के कर ही सकते हैं। देखिए, तंत्रोक्त नारियल तो आपको कहीं नहीं मिलेगा दूसरी जगह, लेकिन ये तो गोमती चक्र तो आपको मिल ही मिल जाएगा। अब जो मैं आपको कोशिश तो मैं करता हूँ कि मैं रोज़ आपके लिए एक वीडियो दूँ, लेकिन मेरी थोड़ी प्रॉब्लम है, व्यस्तता है, इसी वजह से मैं लोगों से बात भी नहीं कर पा रहा हूँ, फ़ोन पर किसी से बात भी नहीं कर पा रहा हूँ। मैसेज तो मैं ठीक है भाई, रात्रि में मैसेज तो मैं कर देता हूँ व्हाट्सएप पर, लेकिन वैसे किसी से कॉल पर बात नहीं हो पा रही है और ना ही वीडियोज़ टाइम से आ पा रही हैं। तो उसके लिए तो खैर कोई बात नहीं है, सॉरी है उसके लिए। आगे हो सकता है मैं थोड़ा वक्त निकाल करके और आपके लिए वीडियो देता रहूं, और जल्दी ही मैं आपके लिए कुछ छोटे-छोटे प्रयोग जो कि ज़्यादा बड़े नहीं होंगे लेकिन कारगर प्रयोग होंगे, मैं उनके लिए उन पर एक वीडियो बनाऊंगा। ये प्रयोग आप नवरात्रि में कर सकते हैं, जो आने वाली नवरात्रि है उसमें आप प्रयोग कर सकते हैं उनको, ठीक है। तो तब तक के लिए अब मेरे साथ बोलिए, बोलिए वीर बजरंगबली हनुमान जी महाराज की जय, बोलिए मेरे परमहंस गुरुदेव की जय।